कि ब्रह्मा अंड की क्या करते हो माँबाप की करलो पर कमा कार्तिक नाराज हो गए माँ पारवती मनाने गई पर कार्तिक नहीं माने तब कार्तिक का हाथ पकड़ा तो उन्होंने हाथ भी छटक दिया माँ का नाई उन्हें नहीं जाना तो जब हाथ जटका न तो आपर एक बिल्ली बैठी और कारतिक का हाथ जोरदार बिल्ली के गाल पर लगा जटका तो तो बिल्ली के गाल से खून आने लगा और कारतिक ने मुड़ कर देखा मा दुर्गा के, काली के, पार्वती के गाल से खुन कर रहा था कार्वती घवरा गए, मा ये क्या मेरा हाथ तो लगा बिली को और आपके गाल से खुन मा भगवती ने का कार्वती तो मुझे साधरन समझता है जीव मात्र के अंदर जीतना और प्राण मैं हूँ ये देख मेरी विभूती, जैसे अर्जुन को विराठ रुप दिखाया, मा भगती ने कार्तिक को दिखाया, पूरा प्रम्हंड मा से व्यापत है, व्याग्रो हम कुरूर कर्मा हम, शन कर्मा हम महाजन है, कार्तिक ने देखा जर्रे जर्रे में मा, चर्णों में पड़ गया मा, आज जान गया, मेरी मा साधरन नहीं है, मेरी मा तो विशुम्भी है, भैरी है, दिव्या है, कार्तिक ने गामा, जब आप सब में बेठी हैं, बिल्ली में भी, सेर में भी, इस्त्री में भी, बुरुष में भी, तो मैं किसी भी बादर हूँ, इसलिए हमारी तरफ, मैं दक्षिन वारती नहीं कहता हूँ, हमारी तरफ कार्तिक कुमार है, दिक कुमारा ही, सब में माँ भगुती का दर्शन किया एक कल्प की एक अठाए कोल ये कार्ति कुमार की आराधना करने से मनुष्य वीजे ही होता है कार्ति की साधन पूजा नहीं होते बच्चों जिसको वीजय चेही अपने जीवन में कार्ति कुजन करने से अंचानन अरे बोल तो लो मुसे सच्टम कात्या यनी तीचेह छटी देवी का नाम क्या है कात्यायन नाम के रिसी ने भगुती मा की बड़ी आराधना की मा ने प्रशन होकर दर्शन दिया क्या चाहिए का आप मेरे घर में बेटी बन कर जन्मे तो कात्यायन रिसी के घर में जन्मी इसले मा का नाम कात्यायनी पड़ा ये जो छटी कात्यायनी है ना इसी कात्यायनी की पूजा मंसिर के महिने में गोपियों ने की थी कात्यायनी महावाए महायोगिन यदिश्वरी नंदगूप सुदंदेवी पतिम्मे कुरुते और कार देओ इसकी मा की कृपासे भगवान श्रिकृष्ण की गोपियों को प्राप्ति वे थी तो सच्टम का त्यायनी ती जै शब्तमार काल रात्री थी मोह रात्री महा रात्री देखो या आप कितनी भी कोशिस कर दो हर व्यक्ति के जीवन में काल रात्री आती है मोथ की रात जन्मने वाली भी ये है रखने वाली भी ये है और काल रात्री भी ये है तो सब तमम काल रात्री महागोरी तिचाश्टमम एक दिन सीवी जी में और पार्वती जी में जगड़ा हो गया चली गई हिमाले पर और उसने जाकर गनगोर तब किया काली ने और जाकर के और उसके बाद विश्व की त्रिवर संदरी मा बन गई तब ब्रह्माने का महागोरी आप जैसा गोरा ब्रह्मान में महागोरी ति चाश्टमम अरनामम सिद्धी दात्री अपने भूले हुए बच्चे वे बच्चे चाए पूजा ने करे चाए पाठ ने करे महराज केवल मा, मा बोल दे तो मा सदा सिद्धी देने के लिए तैयार रहती है ले, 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 केवल आपको क्या पुकारना है मा, मा, जरा गला खोल लीजे मा, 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 ये मेरी मैया सेरा वाली मा, ये मेरी माता महाना वाली मा, तेरा रूप है सोना सोना मैं हूँ माता तेरा खिलोना मैं हूँ माता तेरा खिलोना मा, ब्रम्भान्द में कोई सिद्धी दाखती है तो मा मा, बेटे का कैसा है ये नाता, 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 नाता जग में पावन ये कहलाता, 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 कहलाता मा, मुझ को ना कोई गम सताए मा, तेरी महिमा अनपम जाने जंधन में मवभाती बखाने, मा, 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 केवल मा कह दो, सिद्धी मिल जाएगी, इतना कोई सुंदर सास्त्र नहीं है तो नामम, सिद्धी दात्री, हमारे यां नाव दुर्गा, प्रगिर्थिता भाईया, कलिकाल में जन्मे होर कोई ज़्यादा पाठ नह करो, तो कम से कम कबच का पाठ कर लो तुम अकाल मोत नहीं मरोगे, दरदरता नहीं चिलोगे, क्योंकि उक्ता नेतानी नामानी, ब्रह्म नहीं महात्मना, अग्निना दई, आग में भी चले जाओगे, तो बजी जाओगे अग्निना दईयमानस्तु सत्रमत्देग तोरणे, विश्मे दुर्गमे चैवा, भयारता सरनंगता, नए देशाम जायते किंचित, अशुमं गड़संकटे, कभी भी असुब नहीं हो सकता है रामजी को माननने वाले होतो राम रक्षास्तोत्र पड़लो, पढ़ो रक्षास्तोत्र, यदी नारण को माननते होतो, नारण कवच पड़लो, अरिन ब्यद्ध्ध्यानमा वसर्वरक्षाम, नत अंग्रिपद वेपद गेंत विष्टे, दरारी चरमाशिक देशुचाप, बगवान नारण आठ भुजा से आकर तुमारी रक्षा करेंगे, और जगें दुनिया में चार भुजा है नारण कारो, लेकिन नारण कोच में आठ भुजा वाले नारण का वरणना है भागवत में, आप चिंतन करो, तो मेरी मा के सिद्ध दात्री डूप है, मैं बार बार कह रहा हूं, देवी भागवत में लिखा है, बेटिया मा, मा पुकारे तो मा बहुत जल्दी प्रशन हो जाती है, क्योंकि मा अपने बच्चों से बहुत ज़्यादा प्रेम करती है, ये भागवत मा के लिए लिखा है, इसलिए अपने या कितनी दुरगा है, नाबा इन 27, सदा नो ही रहेगा अंतिम तक, आजोडते चलीजे, नो का बाड़ा क्या रहेगा, नो ही रहेगा, ये घटेगा नहीं पर आठ का बाड़ा बढ़िये तो, आठ आठ, 16, एक कम हो गया, फिर एक कम हो गया, आठ का बाड़ा सदा कम होता चला जाता और नो का बाड़ा स इसलिए नौ का अंक, ये मेरी मा का अंक है, हमारे यह नौ दुरगा हैं, क्या है? पर हमारे यह दुरगा देवी भी नौ है, आप कभी कासी में जाएं, तो नौ दुरगा की कभी दर्शन करें, पहली दुरगा, दूसरी वन दुरगा, तीसरी कामक्षी दुरगा, चोती दुर और नौवी दुर्ग नासनी दुर्गा, दुर्गाजी के कितने रूप हैं, नौ, दुर्गा दुर्गार्थी शमनी, दुर्गा बद्वी निवारनी, दुर्ग मच्छेदनी, दुर्गा निहंती, दुर्ग मापहा, दुर्ग मवहा, दुर्ग मगा, दुर्गम्या, मा दुर्गवा दुर्गदा दुर्गा रनी मा के दुर्गवा बहुत नाम है दुर्गा कितनी है हमारे या नाव दुर्गा है और हमारे या काली भी नाव है देखो काली मा का एक ही रूप है लेकिन अलग अलग स्थानों में अलग-अलग काली मा के रूप होते हैं पहली काली, दूसरी स्मसान काली तीसरी बन काली, दो चोथी काल काली पांचमी प्रले काली, छटी महा काली और साथमी योग काली और आटमी भद्र काली और नौमी महा काली काली के कितने रूप है? श्मशान में उसको क्या कहते है श्मशान काली काली महा काली काल काली प्रले काली और हमारे योग काली भद्र काली हमारे रामकृष्ण काली मा का जो प्रगट करके दर्शन किया उस जमाने में अंग्रेजों का राज्ता अंग्रेज भगमान को नहीं मानते थे पर हंग्रीज भी कहा करते थे किसी ने इस स्वर को देखा है तो राम कृष्ण प्रमंद्स के पास जाओ काली मा का अराधन करते थे मां के साथ मेड़ते थे मां के साथ उड़ते थे मां के साथ हुजन करते थे वो कहा करते थे ये लोग कहते हैं पत्थर की मूर्थी बोलती है पत्थर की मूर्थी खाती है क्या अरे कैसे समझाओ इन पागलों को मेरी माँ मेरे हाथ से खाती है कितनी बार मैं माँ के गूद में बेटके खाता प्रेम हो काली से काली को प्रगड करने वाले रामकृष्ण बरबस स्मसान काली को प्रगड करने वाले बामोपदा हमारे यह बंगल के बामोपद बड़े संत हुए जिन्हों स्मसान काली को प्रगड के काल काली प्रले काली और दिवाली के दिन जो भूजा होती है न काली की भूजा होती है तो हमारे आप मा के नौ काली हैं और हमारे आप मंगला भी नौ है मंगला गोरी का तो नाम सुना होगा हमने तो हमारे आप मंगला सिव मंगला, संदर्य मंगला मंगला गोरी, सिंगार गोरी मंगला गोरी, बेदांसा मंगला मूल मंगला, महा मंगला, योव मंगला इन नो के नो मंगला गोरी के दर्शन कासी में आपको मिल जाएगे कासी में नो मंगला के मंदिर है वहा सिंगार भी मंगला है महा मंगला गोरी का भी मंदिर है सौभा के मंगला का भी दर्शन है और वहाँ विरानिशा मंगला का विदर्शन है मा के नो मंगला के रुप है बोले महाँ गवरी मंगला का ली की जैभू ये नो का अक्षर आवारे हैं बहुत बड़ा है हमारे भारत में रत्नमी नो है कितने हैं? नो हैं गिन लीजे मानक, मोंगा, पनना, पुखराज, हीरा, नीलं, घुमेद, और लसनिया नावरत न अपने हैं बरमा सिदियां कितनी आपने है её सिदियां भी नो है अणिमा, महिमा, प्राप्ती, प्राकाम्य प्राचेष्ट अश्ट शिदि नो निदी के दाठा बोलते हैं न तो हमारे हाँ सिदियां भी नौ हैं, हमारे हाँ और देवी भी नौ हैं, और महा लक्ष्मी के भी नौरूप है, हाँ जुड़िये, ओ महा लक्ष्मी, लक्ष्मी रेव्याई नमौस्तुते, दूसरी स्वर्ग लक्ष्मी नमौस्तुते, तीसरी महा लक्ष्मी नमौस्तुते, चोथी पाताल लक्ष्मी नमोस्तु ते, छटी गज लक्ष्मी नमोस्तु ते, साथ वी योग लक्ष्मी नमोस्तु ते, ग्रिह लक्ष्मी नमोस्तु ते, वैकुंट लक्ष्मी नमोस्तु ते, आनंद लक्ष्मी नमोस्तु ते यह माहा लक्ष्मी के विन वुтов ईर भीया वैगुंड में नारण के साथ में रहती है वैगुंड लक्ष्मी है वै जब भगवान नारण जे लक्ष्मी कांता प्रभू जय कमला कंता श्रीव ये कंता स्वाणी लक्ष्मी कांता बबगवान जै लक्ष्मी कांता और समके जीवन को सुखी करने वाली आनंद लक्ष्मी यासा पदमासनस्ता भिपुलगटदड़ी पदमपत्रायताक्षी गंभीरा वर्दनाभी स्तरवर्नमिता शुम्ब्रवस्तो तरिया या लक्ष्मी दिप्यरूपय वनिखनिक चिताई श्नाबिदाहे मकंबई सानितियम पदवस्ता वशुद्ममग्रिये शर्वमाम्मिये युक्ताई अलोगज लक्ष्मी नमोस्तो ते स्वारगज लक्ष्मी नमोस्तो ते मा के नौ रूप है लक्ष्मी महीया की गिनाएंगे तो बहुत नौ हैं अपने नौ का पुरुणाम कहे रेजनो इस तरह मा के अनेक रूप है अनेक रूप है मा आप साधन कीजिए मा की कृपा किसी वी रूप में तुमारे जीवन में उतरे लक्ष्मी के रूप में सरस्वती, गायत्री, शावित्री कि जीवे रूप में मां के कृपा आये तुमारे उपर जीवन में राजा जन्मेजे देवी भागवत की पवित्र कथा स्वन कर रहे है उन्होंने सुन्दर वर्णन सुना देखो बंबई में जो देवी जी है उनका नाम है महालक्षमी जहां से गोपाल जी भी कथा सुनने आए उसका नाम क्या है महालक्षमी नमोस्तुरे मां का बड़ा आनंद है अब जब लक्षमी जी की उपत्ती आएंगे तब आपको लक्षमी जी के बारे में सुनेंगे देखो प्रेम के बिना साधना नहीं हो सकती कोई भी यदि जीवन में साधना करना चाहता है तो प्रेम करना पड़ता है बिना प्रेम के साधना नहीं होती है इसलिए आप कोई भी देवी या देवता का दर्शन करना चाहते हैं तो आदव संबंद स्थापनम सबसे पहले आप संबंध स्थापित कीजिए मेरी मा लगती है हमारी दादी जी है हमारी तो माता जी है क्योंकि संबंध रखने से आपके जीवन के अंदर भक्ति का संचारन हो सकता है कई लोग से भगोती को कञ्या की जब कोई भी जीव संबंद स्थामन कर लेता है तो फिर माँ को आना ही पड़ता है इसलिए माँ माँ संबंद स्थाबित करके रखिये माँ से जब आदमी आर्त होता है दुखी होता है किसी देवता को याद नी करता पहला सब दूस के मुझे आता है माँ आदव संबंद स्थाबन भक्ती का संचाल होता है संबंद स्थाबन करो ऐसे तो ये माँ ने बालान तवस्तान अवर्दान स्त्री ने ये स्त्री है ने ये पुरुश है ने ये पुमान है और ने ये कुछ है ये तो सब कुछ है चेतना आम ही है मा, मां इस्त्रिये की पुरुष है, हमारे बंगाल में जाईए, बंगाल की सबसे पुरानी पूजा है, अड़ाइसो साल पुरानी पूजा, काली मां को जब दुर्गा पुजा आती है, तो मां को जनिव पहनाते हैं, क्या पहनाते हैं, जग्यों पहनाते हैं, माँ पुरूश है माँ तो सब कुछ है मैं जदा उलजाते नहीं हूँ आप लोगों से इतना कहना है सही में मानना है तो कृष्ण को अपना पिता मान लो भाई मान लो यह संबन्द स्थापन करने से गुरोस्तों को बहुत आनद दाता है ब्रज की लोग कथा आपने सुनी होगी जुरूर कहीं सुनी होगी आपने ब्रज की लोग कथा एक पंडी जी के चार बहुए थी बेटा नहीं था बेटी नहीं थी तो उनों ने बेटी स्थी रादा रानी गोमरा रखा ब्रज की लोग कथा है श्री रादा जी को कोई भी साड़ी लाते तो पाँच लाते, कोई भी चीज लाते तो पाँच लेखराते, चार बहों के लिए और एक बेटी के लिए, समय भीता गया अब महराज की निष्टा में कभी कोई कमी नहीं आई, कभी कोई कमी नहीं आई, पर एक स्थिन सावन का मह पिदा जी आज हम नहीं चूड़ी पेने के ला लगी चूड़ी पहनेंगे तो उन्होंने का चलो यह विसाइतिहन को कह देता हूं जाके पैना कर ते जंगी जा करके चार भूप में पैन ली चूड़ 것도 के और पैन करके और चारों आ गई लेकि पिदा जी जब पैसा तो उसने का कि पांच जनी चुड़ी पहन के गए तो वो हो पंडीजी अड़ गया, हमारे तो चारे इना है हम पांच का फैसा क्यों देगे उसने का नहीं, तो उन्हों lotta कोई अडोस पोडोस का ले गया होगाँ पहन गयी होगी, कोई जो बात हो गई, पंडी जी ने जो चोर कहना था, जो कहना था, छोटा बड़ा कह दिया, रात में जब पंडी जी सोए, पंडी जी को सपना आया, राधाना नहीं कह रहे थी, व्योह जी मुझे भूल गए था, मंदिर में आके देखा, तो स्रीर आला के हाथ में छुड़ी पड़ी थी, ये म्रच की लोग गाथा है, जरूर सुनांगे, बिन्दावन आलों से कदा सुनना आप लोगे, तो जाकर के फिर वो रोया जाकर के विसाए तिम्दु भोला, कि तुप पांच के पैसे ले चल, उसने कहा क्या हुआ, उसने बताई, उसने का अब तो पैसा लूंगी नहीं पैसा है, कि श्री राधारा नहीं चूड़ी पैनके चलिए, और आज से तो चूड़ी पैनाना भी बंद, तो आदव संबंद, आपसे अनुरोध है, कि कोई संबंद बनालो, मा बनालो, इसे पिता बनालो, तुमे माता, चविता बंदु बनालो, बंदव बनालो, संबंद से ही तुम तेना तुम्हारा प्रीम् में जादा बड़े गा क्योंकि समद्ध होने से आप का मन बढ़ बार याद करेगा आप कहो चोरा समद्ध को खाए एक नी खाए । पीया नी पीया तो है नी प्लांक तो है थाकुच मैं थाकुची हमारे फरन्दावन की तो एक लोग कफाए हुआ है, एक आदमी था, उसकी पद्रिका नम था कि सुरी, अबो कि सुरी फोड़े दिनमें चल वसी, अबो कि सुरी को लेकर इतना पाङल हो गया, कि परन्दावन करा लेकाली कि सुरी कि सुरी रोता ही रहता था देनता, कई महीने रोया एक दिन किसुरी जी के कान में पढ़ा तो लेलता जी से बली बुला दिला ना किया सारे दिन किसुरी के सा तो अपनी पत्नी के लिए पागल होके रोता था पर किसुरी जी के कान में पढ़ी तो स्री रारा जी के दरवार में पहुँ जा ये है समद्धि ये बाबा ये मैया ये तुम्हारा सर्वस्व है और ये तो सर्वस्वरी सर्वेश्वरी है ये जगदंबा है ना इसी का और ये भोले नात वगेर है सब देवतादो बाबा लोग है इनमें विया क्या होगा, वो दुआगा दो दुजरा, बाबा, बाबा सब कहे, मैया कहे, न कोई, बाबा के दर्वार में, मैया कहे, सो होई, बाबा के दर्वार में, यह सब बाबा ही बाबा है, देने वाली तो कि बलभगती माँ है, पिता के निकड पहुचने के लिए माह की सरनापन नहोने प्रगा याद र counties चाना कराती है यदि मा पहचान नहें करे तो दुनिया में कीजी को पताने चले कि तुम्हारा पितापन होने है पिता के पहचान कोज कराती है माँ इसी तरह परंपिता परमात्मा तक ये भगवती परंबाई पहुचा दिये जो मा से मिलता है जो मिलता प्यार कहां दरबार हजारों है ऐसा दरबार कहां रिष्टा मा बेटे का ना जो किसा होता है मा देख नहीं सकती बेटा जब रोता है मा के आचल जैसा को ही आधार कहां जो मा से मिलता है वो मिलता प्यार कहां बच्चों की खातिर्मा हर दुख को सहती है ममता में पड़ करमा कुछ भी नहीं कहती है विन माता के जग में विन मैया के जग में ओता परिवार कहां जो माती मिलता है जो मिलता प्यार कहां जो मासी मिलता है जो मिलता प्यार कहां कुछ पाना है भगतों सेवा मा की करना ममता के खजाने से जोली अपनी भरना तेरे जीवन का सपना तेरे जीवन का सपना होगा साकार यहां जो मासी मिलता है जो मिलता प्यार कहां जो मासी मिलता है जो में खरिया दिसने भगया और पूरी प्रके है जो सब की अरज सुने जो सब की अरज सुने ऐसी सरकार कहां जो मासी मिलता है जो मिलता प्यार कहां जो मिलता है जो मिलता है जो मिलता प्यार कहां जो मासी मिलता है जो मिलता प्यार कहां जै मा अंबी जै जग दंबी जै जग दंबी मात की दरगा भवानी की जै हूँ प्रिजनों भवती मा का बड़ा ही सुन्दर दिब्य रूप है दिब्य साधना है मा भवती की जीवन में मा के श्री चरणों में बेटने वाला व्यक्ति सदा आनंद में होता है कथा भवान वेदब्यास की हम लोगों ने सुनी देवी भावत में लिखा है कि धर्ती के उपर भवान वेदब्यास परासर रिशी के द्वारा सत्यवती के गरम से ब्रगट हुए थे वेदों का विस्तार करने के लिए सारे ग्रंतों का विस्तार करने के लिए आप भवान वेदब्यास का जनम हुआ था राजा संतनु, महान राजा हुए अपने समय के संतनु राजा इतने महान थे कि किसी का स्पर्स कर देते थे तो बूढ़ा जमान हो जाता था रोगी व्यक्ति निरोगी हो जाता था इतने सत्यवादी थे हमारा संतन कथा आई कि वही आप कृपा करके इस कथा को जरा विस्तार भरवक्त सुनाईए तो देवी भागवत की अपनी कथा है कि आईए धरती पर गंगा को भी आना पड़ा और धरती पर गंगा कैसे आई ये दूसरे शकंद की तीसरे द्याय की कथा है पहला असकंद कुरा होता है प्रेजनों एक महाभिस नाम के राजा थे बड़े प्रतापी बड़े तेजस्वी उन्हें इतना यग्या इतना पूजा इतना साधना की कि अंत में वो ब्रह्म लोग पहुँच गए राजा महाभिस बड़े ज्यानी बड़े विद्वान ब्रह्म लोग में पहुँच गए कथाओं का आनंद ले और उसके बाद ब्रह्मा जी की सवा में रहा करते थे और एक दिन की घटना है ब्रह्मा जी अपने संपुर्ण रिशियों के साथ में विश्वा में तरजमदगनी भरद्वाज गोत्तम अत्री वसिष्ट सब रिशियों के साथ बेटे थे उर्शी सवा में महाभिस्व बेटे थे तबस्वी थे ब्रह्म लोग के लाइक थे और उसी समय गंगा मैया सवा में पधारी अब गंगा जी जब आई तो जब गंगा माँ पधारी सवा के अंदर आज गंगा जी ने जो वस्त्र पहन रखे थे थे न उतने उचित वस्त्र नहीं थे सवा में जाने लाइक नहीं थे कञ्याय अच्छी रहें बढ़िया रहे लेकिन आज गंगा ने ऐसे वस्तर पहन रखे तो जो सभा में जाने लायक है नहीं थे अब जब ब्रह्मा जी की सभा में आई तो ब्रह्मा जी ने गंगा को देखा तो तड़ा नीजी नजर कर ली और सब तरीशियों ने भी लेकिन महाविस्व गंगा की तरफ देखते रहे बार बार देखो हमारा जीवन अच्छा हो यह बड़िया बात है पर सामने वाले को भी अपना जीवन अच्छा रखना चाहिए अब महाविस्व उनको देखते रहे तब ब्रह्मा ने महाविस्व से कह राजन यह ब्रम्म लोग है और यहाँ पर सद भावना, सद विचार, सद ग्यान ही रहना चाहिए और गंगा भी तुम्हें देख रही है और तुम भी गंगा को देख रहे हो जाओ मैं शाब देता हूँ, तुम दोनों ही धर्दी पर जाओ यह लोग ऐसे काम के लिए नहीं और गंगा को भी जान हुआ इससे बताया गया कि देखो हम लोग जो वस्तर पहने माताए महने वेटियां पहले तो वस्तर पे उड़ने भी उड़ लेते थे, गोर उड़ लेते थे कि किसी तरह लेकिन यहां बताया गया है कि गंगा रुहिस महाविस राजा ने देखा शाप लगा और राजा संतनु का जनम हुआ महाविसों का और गंगा को शाप के करण धर्दी पर अन shower लेकिन गंगा जो कहानियों में कहानिया है गंगा माता जब आ रही थी धर्ती पर कि अब जाना ही पड़ेगा शाप लग गया तो अश्ट वसू भी लगए उसे अश्ट वसू के अंदर आठ मारे वसू होते हैं ग्यारे द्वादस सूरी होते हैं नाम याद रखिए बारे सूरी है आदित्यम प्रतन नामे जुत्यम दिवाकरे तृद्यम भासकरम चतुतम प्रभाकरे पंच्वम सहस्रांसु सश्टम त्रिलोचन शप्तम हरिदस्व अश्टम विभावसु नौम दिनकृत दस्वम द्वादसात्मक एका दस त्रियो मूर्ती और बारवा सुरी है यह बारह सुरी होते है अपने आप इसी तरह ग्यारह रुद्रे है अपने है कौन है भव भवश्य रुद्रश्य प्रत्युसस्य प्रभावस्य यह इसी तरह आठ वसु है दरो, धुब, सोम इसके अंदर दौन यह आठ वसू है वसू का काम क्या है हमारे जो सरीर में प्रान है न इसको ठीक से चला रहा तो आठ वसु हैं हमारे याँ ग्यारे रुद्र हैं भवा आदिक लेकर के और धरो धुरुवस्या सोमस्या अहा निलो नला प्रत्यु प्रभाव ये हमारे याँ आठ वसु है आई ये कथा कितनी सुंदर है एक बार आठ वसु वसिष्ट जी महराज के घर में पदा रहे वसिष्ट जी ने का एक दिन भोजन करने आओ हमारे घर और तो ब्रह्मा विश्ट को चलाने वाले प्राणों को चलाने वाले जो वसु देवता है वो वसिष्ट जी किया भोजन करने पदा रहे और वसिष्ट महराज के पास एक गईया मैया थी जिसका नाम था कामधेनू नंदिनी और उन्होंने गईया मैया से का देखो माँ आज हमारे अश्ट वसु आए हैं जरा भोजन की बढ़िया से व्यवस्ताफ और कामधेनू गईया को जो कहते हो करें हातों हात उसने चपन भोग बना दी और अश्ट वसु ने बढ़िया भोजन किया और गईया नंदिनी का दूद तो पीने लाइक था उसको पीने वाला कभी बुड़ा में नहीं होता था बड़ी आगाय थी तो सब भोजन तो कर लिया पर आठवे वसु का नांदा दूद जब जाने लगे भोजन करके तो दूद की पत्नी ने कहा इतनी बढ़िया गईया महराजी किया काम की अपने ले चलो उन्होंने कहा किसी की गाय पर मन चलाना ठीक नहीं है चलो उसने कहा नहीं मैं अपने प्रान त्याग दोंगी इस गाय को ले चलो वसिष्च जी ने कहा देखो मेरी यग्य की गाय मैं कर से दे सकता हूँ यहां जंगल में रिसी आते हैं मैं रिसी आते हैं मुझे रोज यग्या आकरिम उन्होंने मना कर दिया पर वो तो जिद कर ली अंत में आट में वसू ने गाय की चोरी की और उसने चोरी क्योंकि क्योंकि वो जो पत्नी दी हुए कह रही दी कि मेरी एक सहली है उसको भी इसका मैं दूद पिलाओंगी तो वो भी सदा जवान प्रेगिर में भी सदा बसिष्ट जी महारा जाए और अपनी गाय जब नहीं देखी बड़े दुखी हुए उन्होंने ध्यान लगा के देगा तो आट में वसू द्रोन गाय को चुरा कर ले जा रहा है उन्होंने शाब दिया वसूँ उचे स्थान रहकर के भी गल्थ काम करते हो जाओ शाब देता हूँ तुम्हें धर्ती पर जनम लेना पड़ेगा अब आट में वसू दे गल्ती की स्कीती और लग गया साब तो सब के सब आए गुर्देव ये काम ठीक नहीं हुआ गल्ती तो उन्होंने गा जो भी हो आप लोग समझा तो सकते दे साथ वालों को समझाएं नहीं तो गल्ती थोड़ी सी तो आपकी भी है तो बहुत रोए वसू लोग की धर्ती पर हमाना नहीं चाते है तो उन्होंने का ठीक है तुम साथ तो थोड़े दिन के लिए थोड़ी देर के लिए आओगे पर यह आठमा है इसको बहुत दिर रहना पड़ेगा इदर आठ यह रोते रोते वसू जा रहे दे उपर जे गंगा जी आरे दे कहा जा रही हो का धर्ती पर जनम लेने जा रहे हो मेरे गल्ती हो गए सभास संस्तान में किस तरह जाना चाहिए यह मैंने ध्यान नहीं रखा मुझे शाप लगा है तो वसू ने कहा मा फिर यह काम करना गंगा हमारा भी दर्ती पर जनम होगा पर हम दुनिया में रहना नहीं चाहते है आप हमें जल्दी से बहा देना उसने खा ठीक है कोई बात नहीं इधर गंगा दर्ती पर आई और उसका संतनों महराज के साथ में विवा हुआ गंगा स्वरक की रहने वाली है दर्ती पर संतनों से उनका विवा हुआ लेकिन गंगा बहुत रूपो थी सुंदरी थी तो सर्त पर विवा किया कि महराज जिस दिन आप मेरा कोई भी काम हाथ पकड़ोगे मैं आपको छोड़ के चली जाओं कि राजा ने गवाई क्यों हाथ पकड़ोगा तेरा जो करना कर तेरा घर है अब पहला बेटा हुआ गंगना ने उस बेटे को टोकरे में डाला और बादिया महराज को बहुत दुख हुआ जि मेरे वन्स का एक बेटा बादिया जैसी माई और बोले तो छोड़ के चली जाए दूसरा तीसरा चोथा पांचवां कितना मावर सिरिल देगा न साथ बच्चे बहा दिये कौन दे वो बसू मां हम रहना नहीं चाते अब जल्दी कर देना हमें तेकि जब आठवां बच्चा वहाने के लिए तैयारी हुई तब राजा संत नुने हाथ पकड़ लिया मां है की तु राक्षसी है अरे एक नहीं दो नहीं मेरे कुल के इतने इतने बच्चों को बहा दिया यह क्या कर रही है तू गंगा ने कहा माराज आज आपने मुझे टोक दिया हम मैं आपके साथ नहीं रहूंगे अभी अभ ज़्यादा रहना नहीं चाते थी उनका विशाब पुरा हुआ लेकिन मा मा नहीं है जो अपने बेटे को पाल पोस करके बड़ा नहीं करे महराज मैं यह बेटा ले जाती हूँ समय हुगा आपको लोटा दू क्योंकि मा का कर्तम भी बनता अपने बच्चे को संतनु महराज महल में रहने लगे पर आपको पता है दूसरा विवाज संतनु का सत्यवती के साथ में इस दर गंगा के जो बेटा जन्मा था आठवा बसू और वो लड़का पांस साल का हुआ तब तक गंगा ने उसे इतने अस्त्र सस्त्र चलाने सिखा दिये कि विश्वका है कि योग ये वीर बनाये उसको आठ साल होते होते क्योंकि मा ने अपने पूरे संसकार दिये बच्चे को एक दिन साम का समय था राजा संतनु कंगा के किनारे घुम रहे थे उन्होंने देखा गंगा खाली बड़ी नीरी आगे पानी सूख गई है देखा गंगा को किसीने रुख दिया तो देखा कि एक लड़का बान मार करके इतने बान मार रहा है कि उसने गंगा को रुख दिया महराज के मूँ से निकला धन्य है तेरी मा जिसने है सावीर पैदा किया उसी समय गंगा प्रगट हो गई महराज बस यही सुनना चाहती थी मेरा काम था मैंने कर दिया अब आपका पुत्र है यह भिस्म गंगा छोड़के चलिए लेकिन एक योग्य संतान महराज को दे करके गई और भिस्म जरवन सी महाबली थे उनोंने युद्ध में परुसराम को भी परास्त किया था विस्म के अंदर कोई वीर उनके सामने टिक नहीं सकता था पिर आगे सत्यवती से बिवा हुआ और सत्यवती के बिवा में जीवर ने कहा क्या चाते हो भिस्मने का मेरे पिता गंगना के जाने से दुखी रहते हैं आपकी बेटी मेरी मा बन जाए तो अच्छा रहे उन्होंने का विस्म कौन देगा तुम्हारे पिता को बेटी क्यों कल तुम्हारे बच्चे होंगे और लड़ाई करेंगे विस्म ने का लो मैं संकल्ब लेता हूं आज ही बन ब्रमचारी रहूंगा पर मैं मेरे पिता को खुझ देखना चाहता हूं देखो मा की कदा सुन रहे हैं तो पिता ची की भी सुन लो आज ही बन ब्रमचारी रहूंगा बिवाई नी करूंगा funcion बेटे êm और क्यों गती के लिए जगड़ेंगे का तुम खुद धगड़ोगे का लोज संकलब करता हूँ मैं कभी गदी पर नहीं बेटूँगा विस्वने प्रण कर लिया सब्त्यवती से अपने पिता का उनोंने बिवा कराया लेकिन पिता नहीं जब सुना कि विस्वने दो प्रण कर लिया आज जीवन ब्रह्मपचारी रहोंगा दूसरा गदी की रक्षा करूँगा पर गदी पर नहीं बेटूँगा बाप बड़े प्रताभी थे संतनु कुई साधर में ना जातो ते नहीं भूडे को छूते थे वो जमान हो जाता था साब विमार को छूते थे वो स्वस्थ हो जाता था और संत उनोंने का बेटा जो संसार में पिता की आग्या मानता है पिता की सिवा करता है वो व्यक्ति सदा महान होता है जा मैं भी तुझे दो वर्दान देता हूँ आज कर लोग कहते हैं ना बापुजी की मानना जगे उसी क्यों माने उन्होंने का मैं भी दो वर्दान देता हूँ जा पहला वर्दान तु चाहेगा तब ही मरेगा इच्छा मृत्यू का वर्दान देता हूँ तुझे मौत भी तुम्हे नहीं मार पाएगी जा और दूसरा अंत में राम का नाम नहीं आता है कृष्ण का नाम नहीं आता है पर मेरा आशिरवाद है अन्पिम समय में भगवान कृष्ण तेरे सामने कड़े हो गए पिता धर्मा पिता कर्मा पिता ही परमंतप पितरह प्रीति मापन्नो प्रियंते सर्व देवता लेलो लेलो दुआएं माबाप की लेलो लेलो दुआएं माबाप की सर से उतरेगी गठरी पाप की लेलो लेलो दुआएं माबाप की लेलो लेलो दुआएं माबाप की जनम दिया था जिसने तुझे को उसको कैसे भूल गया जनम दिया था जिसने तुझे को उसको कैसे भूल गया याद नहीं है तुझे को प्राणी जीवन का सब मूल गया घड़ी आये ना घड़ी आये ना फिरो संता आपके लेलो लेलो दुआएं माबाप की लेलो लेलो दुआएं माबाप की मात पिता की शेवा करना भर्जित है एहसान नहीं मात पिता की शेवा करना भर्जित है एहसान नहीं कर्ज है इनका तेरे ऊपर लिक्षा या कोई दान नहीं घड़ी आये ना घड़ी आये ना फिरो संता आपके लेलो लेलो दुआएं माबाप की हो लेलो लेलो दुआएं माबाप की सर से उत्रेगी गठरी पाप की लेलो लेलो दुआएं माबाप की हो लेलो लेलो दुआएं माबाप की हो तो महाभिस का आपने चरित्र सुना दूसरे सकंद की एक अथा है देविभागत में विश्म का चरित्र आपने सुना पिता की सेवा करने वाले विश्म के सामने अंतिम समय भगवान कृष्ण खड़े हुए और उनको इच्छम मृत्यू मिली प्रेजनो माता पिता ये दो ऐसी भी भूतियां हमारे पास में है जिनकी शद्दा से प्रेम से सेवा की जाए तो इस तरह में प्रगट हो सकता है भारत का सबसे बड़ा एक आक्षरी मंत्र है भारत में जब जब बड़े-बड़े विद्यालोयों में लड़के पढ़ते थे कॉलेज में और जब कॉलेज की पढ़ाई पूरी हो जाती थी तो अंतिम में क्या होता दिक्षांत समार होता है और जैसा दिक्षंत समारोव हमारे भारत में हुआ है बिश्व की इतिहास में कहीं नहीं हुआ है जब जब बच्चे पढ़ लिख करके निकलते थे तो आचारिय अंतिम उबदेश देख करके बच्चों को जब बिदा करता था इस उबदेश पर हमें नजर रखने चाहिए आज भी आपके कोलेजों में बड़े बड़े दिक्षंत समारोव होगते हैं बिदा की समारोव अब पढ़ाई पूरी हो गई तो आचारिय खड़ाओ करके पहला आदेश देता था भारत का दिक्षंत समारोव का पहला आदेश देता था मात्रिदेवो भवा आज के बाद मा को हट्डी की मंस की या सरीर की मत मानना ये मानना इस तो ही मेरी मा मन करके उतरा है मात्रिदेवो भवा अरे बोलतो लो मात्रिदेवो भवा बगवान राम को तो इतना प्रेम हुआ कोसल्या मा केकई मा सुमित्रा मा फिर भी मन नहीं बरा तो सिवरी मा सब को मा कह करके राम ने और कृष्ण को तो एक मा से नहीं यसुदा मा देवकी मा कुंती मा और कितनों को कृष्ण ने मा कह करके पुकार के जीवन में मान मनाया तो दिक्षान समारों का पहला है मात्री देवो भवा और दूसरा पित्री देवो भवा पित्री देवो भवा तीसरा आचारिय देवो भवा तीसरा आचारिय देवो भवा तीसरे तुभे आचारिय देवो भवा आचार्य देवो भववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव जए तुम एक मिंड़ी पूजा करते हो, चै पांच मिंड़ करते हो, चै प्रान चले जाएं, पर अपने स्वाध्याय का कभी त्याग मत करना जाज ढूबता है, तो भी कप्तान चावी भरना है, भई ढूब रहा है, का मेरा काम है इतना वजी चावी भरने का